नमस्कार दोस्तों, VK Knowledge Electrical में आप सभी का स्वागत है। वैकेंसी न्यूज़ अपडेट लेकर के हम एक बार फिर उपस्थित हैं। साथियों, आज की हमारी जो वैकेंसी न्यूज़ है वो महाराष्ट्र मेट्रो रेल के बारे में है, जो कि महाराष्ट्र सरकार और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एक जॉइंट वेंचर है, जिसे शॉर्ट में MAHA Metro कहा जाता है। इसमें टेक्नीशियन के पदों पर भर्ती आ चुकी है। आईटीआई के लिए यहाँ पर क्वालिफिकेशन रखी गई है, किसी प्रकार के अनुभव की कोई आवश्यकता नहीं है। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। भर्ती से संबंधित एक एक पॉइंट पर हम बात करने वाले हैं। बात करेंगे कि सिलेबस कैसा रहेगा, सिलेक्शन की प्रोसेस कैसे है, आप फॉर्म को कैसे अप्लाई कर सकते हैं, अपर एज, लोअर एज, और हम इसके लिए वेतन की भी बात करेंगे। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप महाराष्ट्र स्टेट से हैं तो इस वीडियो को कंप्लीट देखना, क्योंकि इसमें महाराष्ट्र के अलावा अप्लाई नहीं कर सकते। इसकी भी मैं पूरी डिटेल आपको बताऊंगा, तो आप चाहें तो वीडियो को स्किप कर सकते हैं। साथियों, हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो को एंड तक जरूर देखना, बड़ी बातें हम इसमें कंप्लीट करने वाले हैं। देखिए, सबसे पहले ऑनलाइन एप्लीकेशन जो है वो 14 दिसंबर से स्टार्ट हो जाएंगे और इसके लिए जो लास्ट डेट रहेगी वो 21 जनवरी तक की है, यानी लगभग आपको एक महीना और 8 दिन का समय मिलेगा यहाँ पर। ठीक है दोस्तों, आप 14 दिसंबर से 21 जनवरी 2021 तक अप्लाई यहाँ कर सकते हैं। और ये पोस्ट जो है वो नॉन सुपरवाइजरी पोस्ट है, हालांकि ऑपरेशन और मेंटेनेंस के लिए यहाँ पर ड्यूटी लगाई जाएगी। जो मेट्रो में सर्विस होती है वही काम रहेगा, यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है। देखिए, सबसे बड़ी जो चीज़ है ना वो पोस्ट, और उसके बारे में हम बाद में बात करेंगे। सबसे बड़ी बात यह है यहाँ पर requirement of domicile and knowledge of Marathi language, ये सबसे बड़ी चीज़ इन्होंने डाल दी दोस्तों यहाँ पर। और देखिए क्या लिखा है, should be domicile of Maharashtra state and having knowledge of Marathi language, reading, writing, speaking. यानी महाराष्ट्र स्टेट का मूल निवासी आप होने चाहिए, आपको मराठी लिखना, पढ़ना और बोलना आना चाहिए। तो मुझे लगता है कि महाराष्ट्र स्टेट के अलावा ऐसा बहुत कम कोई स्टूडेंट होगा जिनको ये तीनों चीज़ें आती हो। इसलिए यदि आप महाराष्ट्र से हैं तो आपके लिए ये अच्छी खबर है, अदरवाइज़ आप इस वीडियो को स्किप कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, पोस्ट की डिटेल से बात करते हैं। तो टेक्नीशियन इलेक्ट्रिकल के जो है इनकी कुल 23 सीटें हैं यहाँ पर, 23, जहां जनरल के लिए 12, एससी के लिए 2, एसटी की 1, ओबीसी की 6 और 2 सीटें ईडब्ल्यूएस के लिए रखी गई। वहीं इन्हीं में 2 सीटें एक्स सर्विसमैन के लिए भी है। साथियों, सैलरी 20,000 से लेकर 60,000 रुपये तक का है। इनमें आपका अदर अलाउंसेज भी मिलेगा। 18 से 25 वर्ष की एज है।
एनसीवीटी या एससीवीटी किसी भी ट्रेड से आप आईटीआई हो सकते हैं, इलेक्ट्रीशियन, वायरमैन या इलेक्ट्रिकल, इनमें से आपने किसी तीनों ट्रेड में से आईटीआई करी हो। हाँ, आईटीआई आपने कहीं से की हो इसका कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। आप मूल निवासी महाराष्ट्र के हैं और आपने उत्तर प्रदेश, राजस्थान या मध्य प्रदेश, बिहार से मान लीजिए आपने आईटीआई किया हुआ है तो यू आर एलिजिबल, आपका फॉर्म एक्सेप्ट हो जाएगा। यदि किसी ने आईटीआई महाराष्ट्र से किया है और वो दूसरी जगह का रहने वाला है तो वो अप्लाई नहीं कर सकता, क्योंकि मूल निवासी इन्होंने साथ में ज़रूर लिखा है। वहीं मैं टेक्नीशियन फीटर की बात करूं तो तेरह सीटें हैं, सेम सिचुएशन वो वेतन की और आईटीआई, एनसीवीटी, एससीवीटी फीटर ट्रेड में है। वहीं बात करूं मैं टेक्नीशियन के लिए तो अगली पोस्ट जो है वो टेक्नीशियन सिविल की है और उसके बाद में इलेक्ट्रॉनिक्स की तेरह सीटें हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स में काफ़ी स्टूडेंट आईटीआई वाले होते हैं दोस्तों, तो यदि आप इलेक्ट्रॉनिक्स से आईटीआई होल्डर है तो ये आपके लिए एक ग्रेट अपॉर्चुनिटी हो सकती है। लेकिन वही है ना, should be domicile of Maharashtra state and having knowledge of Marathi language, ये दो क्राइटेरिया आपको फुलफिल पहले करना पड़ेगा। आरएसी का भी है, यानी एसी एंड रेफ्रिजरेटर जो है उसकी भी वैकेंसी यहाँ पर आई है दोस्तों। तो ये तो थी बड़ी बात है दोस्तों। अब हम बात करते हैं इसके लिए कि मिनिमम क्वालिफिकेशन देखिए, इन्होंने फिर रिपीट कर दिया यहाँ पर, है ना। SSC pass with ITI, NCVT हो या एससीवीटी हो कोई दिक्कत नहीं है। Electrical, fitter, plumber, electronics, electronics या मैकेनिक, आरएससी किसी से भी हो। लेकिन यहाँ देखिए working knowledge of Marathi language is compulsory. दोस्तों ये बहुत बड़ी चीज़ इन्होंने लिख दी यहाँ पर, और लिखा भी है this will be subject to verification before selection. Selection से पहले आपको मराठी का टेस्ट लिया जाएगा, एक तरह से वेरिफिकेशन किया जाएगा कि एक्चुअल में आपको मराठी आती है कि नहीं। जॉब प्रोफाइल को आप छोड़ दीजिए, बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसेस पर, क्योंकि इंपॉर्टेंट बात है ना, सिलेक्शन कैसे होगा। दोस्तों सिलेक्शन टेक्नीशियन पोस्ट के लिए दो प्रोसेस इसकी फॉलो करनी पड़ेगी, या यूँ कहें कि दो स्टेज आएगी। एक में सीबीटी होगा, दूसरे में आपका मेडिकल एग्जामिनेशन होगा। हालांकि मेडिकल बड़ा टफ नहीं है, बी वन कैटेगरी का आपको यहाँ पर मेडिकल देना पड़ेगा। साथियों मेडिकल से संबंधित मेट्रो में जो मेडिकल होता है उसके बारे में हमारा एक वीडियो पहले से अपलोड है, आप उसको देख सकते हैं। देखिए जो आपका सीबीटी होगा दोस्तों वो कैसा रहेगा इसके बारे में आपको बता दूं तो सीबीटी कुल तीन भागों में होगा, पार्ट फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, ठीक है। और पार्ट फर्स्ट, सेकंड, थर्ड जो होंगे वो टोटल तीनों पार्ट एक साथ ही होंगे, ध्यान रखना, एक ही पेपर में होंगे, लेकिन दो घंटे का जो है वो इसके लिए टाइम रहेगा तीनों के लिए ही। इनमें क्या है देखिए दोस्तों, पार्ट फर्स्ट जो है ना वो मराठी भाषा का होगा, दस प्रतिशत मार्क्स होंगे, यानी पंद्रह क्वेश्चन इसमें आएंगे, ठीक है। जैसे पूरा पेपर हंड्रेड परसेंट का है, उसमें जितने भी क्वेश्चन होंगे उनमें से पंद्रह क्वेश्चन दस परसेंट मार्क्स रहेंगे। लेकिन ध्यान रखना है आपको यहाँ पर कम से कम इसमें चालीस परसेंट मार्क्स लाने पड़ेंगे, यानी कम से कम आपको छः क्वेश्चन सही करने पड़ेंगे, ठीक है। और ये सिर्फ और सिर्फ आपका एक तरह से यूँ मान लीजिए कि क्वालिफाइंग इन नेचर है।
ये सिर्फ आपको क्वालिफाई करना है। यानी पार्ट वन में यदि कोई फोर्टी परसेंट नहीं ला सका तो वो नॉट एलिजिबल होगा, उसका पार्ट सेकंड और थर्ड जो है वो जांच ही नहीं किया जाएगा, मूल्यांकन ही नहीं होगा। पार्ट फर्स्ट मेरिट में ऐड नहीं किया जाएगा, ये भी आप ध्यान रखें। पार्ट सेकंड और थर्ड की मेरिट बनेगी और पार्ट जो सेकंड है वो हिंदी और इंग्लिश में ही होगा, वो मराठी भाषा में नहीं होगा। और वो आपका जो है थर्टी फाइव क्वेश्चन का होगा, general awareness, logical ability, quantitative aptitude, इनसे संबंधित होगा। एक, एक समान नंबर के होंगे सभी और वन थर्ड यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग रहेगी, ये ध्यान रखना। इसी तरह से जो पार्ट थर्ड आपका है, तीसरा भाग जो है, इसमें ट्रेड थ्योरी से संबंधित सौ क्वेश्चन होंगे और यहाँ पर भी वन थर्ड नेगेटिव मार्किंग रहेगी, ये आपको ज़रूर ध्यान रखना है। और ये भी हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में होगा, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। लेकिन मेन प्रॉब्लम दोस्तों यहाँ है, पार्ट वन जो है वो मराठी वाला आपको क्वालिफाई करना ही पड़ेगा, अदरवाइज पार्ट सेकंड और थर्ड जांच ही नहीं किए जाएंगे। लेकिन इंपॉर्टेंट पार्ट सेकंड और थर्ड भी है, क्योंकि मेरिट जो बनेगा, ध्यान से समझिएगा दोस्तों, वो पार्ट सेकंड और पार्ट थर्ड से ही बनेगा। दोस्तों हम यदि फॉर्म फीस की बात करें तो जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के जो कैंडिडेट है उनके लिए चार सौ रुपये की फ़ीस रखी गई है, जबकि एससी एसटी के लिए यहाँ पर और महिलाएं जितनी भी है उन सब के लिए एक सौ पचास रुपये की फ़ीस रखी गई है। दोस्तों ध्यान रखें, ये फ़ीस हमेशा नॉन रिफंडेबल होती है, कभी वापस आपको नहीं मिलती है। और वहीं मैं एज के बारे में बात कर दूं तो 18 से 25 वर्ष की जो एज है ये अनरिजर्व कैटेगरी के लिए है दोस्तों, ध्यान रखना। जो अपर एज है उसमें एज पर रिजर्वेशन छूट भी है, जैसे एस सी एस टी को पाँच वर्ष की, ओबीसी को तीन वर्ष की इसमें छूट भी रहेगी। साथियों जो कंपटीशन एग्जाम सीबीटी होगा उसका जो सेंटर रहेगा वो मात्र चार स्टेट में है, सॉरी चार सिटीज़ में है, पुणे, मुंबई, नागपुर और औरंगाबाद। इन चार जो सिटीज़ है यहीं पर आपका सीबीटी का सेंटर आएगा, यहीं आपको पेपर देने जाना है। खैर अप्लाई जब महाराष्ट्र वाले कर सकते हैं तो उनको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, वो यहाँ पेपर देने भी आ सकते हैं। दोस्तों आप ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करें और इस पूरे नोटिफिकेशन को डाउनलोड करें, पीडीएफ को पूरे को ईजिली आप पढ़ें, उसके बाद ही फॉर्म को अप्लाई करें। और ये ऑफिशियल वेबसाइट है W W W dot Pune metro rail dot O R G. यहाँ कैरियर पर जाकर के आप इस पीडीएफ नोटिफिकेशन को डाउनलोड करें, पूरा नोटिफिकेशन पढ़ें, उसके बाद फॉर्म अप्लाई करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें, फ्रेंड्स को आगे शेयर ज़रूर करें। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।